नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ MI 11 में आप यहाँ पे notification ringtone की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो notification ringtone लगाने के लिए यहाँ पे मैं आपको फुल सेटिंग बताने वाली हूँ। तो नोटिफिकेशन की सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पे चले जाना है सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलता है। आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है। और नोटिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको काफ़ी सारे जो रिंगटोन्स एम आई की तरफ से दिए जाते हैं वो सभी देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आप कैटेगरी वाइज भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे भक्ति, रोमांस, पार्टी वगैरह, और भी नीचे आपको हिंदी पंजाबी सॉन्ग दिख जाएंगे। तो इनमें से लेने हैं तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो यहाँ से आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से आप क्लिक करके टेक्स्ट मैसेज के लिए करना है या नोटिफिकेशन के तो लिए। तो नोटिफिकेशन के लिए मैं यहाँ पे क्लिक कर दूँगी तो ये यहाँ से डाउनलोड होगी, अप्लाई हो जाएगा सक्सेसफुली। तो यहाँ पे ये अप्लाई हो चुका है सक्सेसफुली और बैक कर देंगे। तो आप देख सकते हैं ये वाला गाना आपका सेट हो चुका है। लेकिन यहाँ पे अगर आपने कोई गाना वगैरह डाउनलोड कर रखा है वो लगाना है तो इसके लिए आप चूज़ लोकल ringtone पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप फाइल मैनेजर में से या फिर कहीं से भी जाके अपना गाना सेलेक्ट कर लेंगे और ओके कर देंगे। तो यहाँ पे वो ऐड हो गया है और इसको आप यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। और इसको नोटिफिकेशन के लिए करना है या फिर टेक्स्ट मैसेज के लिए, तो मैं यहाँ पे नोटिफिकेशन के लिए क्लिक करूँगी और इसके बाद बैक कर दूँगी। तो आप देख सकते हैं अब ये वाला notification ringtone आपका यहाँ सेट हो चुका है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे नोटिफिकेशन की सेटिंग कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।